Hello student, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ channel ਤੇ। ਅੱਜ ਫਸਟ ਟਾਈਮ hindi ਦੀ ਕਲਾਸ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰੀਜਨਿੰਗ ਦੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਪੇਪਰ 6 ਪਾਰਟਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇਗਾ, ਜਿਸ ਦੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਿਆਰੀ ਪਾਰਟ ਟੂ ਪਾਰਟ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਸਾਡੇ channel ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਅਤੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਆ ਕਰੋ। ਅੱਜ ਦਾ ਪਾਰਟ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਫਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖੋ। विश्व में लिपियों की संख्या कितनी है? ये है 400, नंबर सी। hindi की लिपि क्या है? ये है देवनागरी, नंबर बी। संस्कृत, मराठी और नेपाली भाषाओं की लिपि क्या है? इनकी लिपि है जी देवनागरी, नंबर डी। देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि से हुआ है? ये हुआ है जी ब्राह्मणी लिपि से, नंबर ए। कौन सी लिपि दाईं से बाईं ओर लिखी जाती है? ये लिखी जाती है जी देवनागरी, नंबर सी। मनुष्यों ने लिखना आरंभ किस लिपि के द्वारा किया? वो किया जी चित्र लिपि से, नंबर सी। देवनागरी लिपि क्या है? ये है अक्षरात्मक लिपि, नंबर ए। रोमन लिपि क्या है? ये है वर्णात्मक लिपि, नंबर सी। अक्षरात्मक लिपि की विशेषता है, इसकी विशेषता है अक्षर, नंबर ए। वर्णात्मक लिपि की विशेषता है, इसकी विशेषता है वर्ण, नंबर बी। नंबर बी। भारत की प्राचीन लिपि कौन है? यह है ब्राह्मणी लिपि, नंबर ए। ब्राह्मी लिपि का समय है, इसका समय है पांचवी शताब्दी, नंबर ए। 350 ईस्वी के बाद ब्राह्मी लिपि कितनी शैलियों में बांट गई? ये बांट गई जी दो शैलियों में, नंबर सी। नागरी के कितने भेद हैं? इसके हैं चार भेद, नंबर ए। नागरी को दक्षिण में क्या कहा गया? इसको कहा गया नंद नागरी, नंबर बी। नागरी लिपि का प्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में हुआ? ये हुआ जी नंद सूत्र में, नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सी लिपि देवनागरी लिपि से पर्याप्त संबंध रखती है? वो है गुजराती, नंबर सी।
देवनागरी लिपि और hindi वर्तनी मानवीकरण उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में किसने प्रकाशित किया था? ये किया जी केंद्रीय hindi निदेशालय। नंबर सी। अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास किस लिपि से हुआ? ये हुआ जी ब्राह्मणी लिपि से। नंबर डी। लिपि किसे कहते हैं? लिपि कहते हैं जी भाषा को लिखित रूप में व्यक्त करते हेतु ध्वनियों। नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि से लिखी जाती है? वो भाषा है जी मराठी। नंबर सी। hindi भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? ये लिखी जाती है जी देवनागरी में। नंबर सी। पंजाबी भाषा की लिपि क्या है? पंजाबी भाषा की लिपि है जी गुरमुखी। नंबर सी। निम्नलिखित भाषाओं में ध्वनिमूलक लिपि है। इसका आंसर है नंबर डी, ये सभी अंग्रेजी, रोमन, अरबी और फारसी। लिपि विकास की प्रथम सीढ़ी है। इसकी प्रथम सीढ़ी है चित्रलिपि। नंबर ए। लिपि विकास की अंतिम सीढ़ी है। अंतिम सीढ़ी है ये वर्णिक लिपि। नंबर ए। गुप्त राजाओं के काल में कौन सी लिपि प्रचलित थी? जे थी गुर जे थी गुप्त लिपि। नंबर बी। देवनागरी का विकसित क्रम क्या है? इसका विकसित क्रम है ब्राह्मी, गुप्त, कौटिल्य, प्राचीन नागरी और देवनागरी। इसका सही आंसर है नंबर ए। उत्तर प्रदेश की कचहरियों में देवनागरी का प्रयोग किसके प्रयत्न से हुआ? ये हुआ जी मदन मोहन मालवीय। नंबर सी। बिहार की कचहरियों में किसके प्रयत्न से देवनागरी का प्रयोग हुआ? ये हुआ जी अयोध्या प्रकाश खत्री के कारण। नंबर सी। देवनागरी को राष्ट्रलिपि अपनाने की बात किसने सबसे पहले की? ये की जी शारदा चरण मित्र ने। नंबर बी। ये थे hindi के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना। धन्यवाद।